uniformcivilcode लागू कर देना। अब uniformcivilcode क्यों लागू करा जाए? क्योंकि जेंडर जस्टिस है ना इसमें, है ना जेंडर जस्टिस। क्यों है? क्योंकि महिलाओं की स्थितियाँ धर्म में कई बार खराब हो जाती है। एक तो बीबी है, दूसरी सुंदर दिख गई, बोले तुम भी आ जाओ। एक और सुंदर दिख गई, तुम भी आ जाओ। एक और सुंदर दिख गई, तुम भी आ जाओ। चार चार हो गई। फिर एक सुंदर दिखी, बोले तुम निकलो, तुम आ जाओ। एक समय में चार। फिर एक और सुंदर दिख गई, तो तुम निकलो, तुम आ जाओ। फिर पुरानी वाली फिर सुंदर दिखने लगी, तो बोले तुम निकलो, तुम फिर आओ, लेकिन तुम फिर कैसे आओ? पहले तुम्हारा हलाला होगा, किसी दूसरे के साथ कोहेबिशन होगा, फिर तुम हमारे साथ फिर शादी करो। अब ये बताओ, महिला है यार वो, she can be my mother, she can be my sister, she can be my daughter. हम सेंसिटिव क्यों नहीं हो रहे उनके लिए? तो uniformcivilcode जेंडर जस्टिस के लिए देना चाह रहे हैं कि नहीं देना चाह रहे हैं? ट्रिपल तलाक खराब था कि नहीं था? हलाला खराब है कि नहीं खराब है? तो ये जो चीजें, और इसको मुस्लिम्स भी, जो ordinary common intelligent intellectual wise prudent Muslim है, वो भी कहता हाँ ये खराब है, लेकिन बोल नहीं पाता है वो, क्योंकि वो कैसे बोल दे, अंदर से इच्छा उसकी भी है, क्योंकि वो भी विक्टिम हुआ है ना कभी ना कभी इस चीज के लिए। आप जरा गौर करो, इंदौर की एक महिला थी, बुढ़ा गई थी, शाहबानो, उनके पति ने उनको तलाक दे दिया, बोले निकलो। अब वो बूढ़ी औरत जिसने ना पढ़ाई की है, ना कुछ जानती है, ना कुछ अर्न कर सकती है, उसको आपने मेहर दिया, बोले निकलो, अब कैसे जाएगी, कैसे काम करेगी वो जिंदगी में? अब आप बता दीजिए। तो कुछ चीजों को जो सोसाइटी में डिस्क्रिपेंसी पैदा करता है, डिस्टॉर्शन देता है, डेविएंट बिहेवियर देता है, डिस्ट्रक्टिव अप्रोच बनाता है और डेविलिश है, उसको डिस्ट्रॉय करना भी हमारा फर्ज है। ये आप समझिए, ये हमारा dpsp कहता है करो इसको, कहता है कि नहीं कहता है? फॉरेस्ट के लिए काम करो, एनवायरमेंट ठीक करो, साफ हवा दो।
साफ पानी दो, साफ रहने की जगह दो, स्कूल कॉलेजेस को अच्छा बनाओ। अब एक बच्चा है और वो फिजिकली हैंडीकैप है, फिजिकली चैलेंज्ड है, दिव्यांग है, अब वो कैसे जाएगा स्कूल में? सीढ़ियाँ बनी हुई हैं, रैंप बनाओ यार, वो चला जाए अपनी ट्राईसाइकिल लेकर के क्लास तक, लिफ्ट लगवाओ, पहुँचे वहाँ तक, असिस्ट करो उसको, स्कूल में पढ़ ले ठीक से, कॉलेज में पढ़ ले ठीक से। लड़कियाँ हैं, पांचवी छठी के बाद माँ बाप गाँव में कह देते स्कूल नहीं जाए, क्यों? क्योंकि वॉशरूम ही नहीं है, कैसे रहेगी वो वहाँ पर? है ऐसा कि नहीं है? ये सब देने के लिए हमने कहा ये हम सब देंगे, सबर करो, मिलेगा सब। और आप देखिए हम धीरे धीरे सब देने की स्थिति में आ गए। हमने शिक्षा को फंडामेंटल राइट बना दिया, dpsp में पहले हुआ करता था। हमने मनरेगा लागू कर दिया, जिसको काम करना हो आ जाओ। हमने वृद्धावस्था पेंशन दे दी, हमने मातृवंदन योजना शुरू कर दी, हमने कितने सारे कार्यक्रम शुरू कर दिए, एक आध कार्यक्रम शुरू किए हमने। और ये लगातार चलता रहेगा, ये लिख लीजिए आप, ये लगातार चलेगा ताकि हम अपने देश के लोगों को खुशहाल बना सकें और उनको एक ऐसा रहने का माहौल दे सकें ताकि वो बेहतर करें। और इसी सिलसिले में यदि इकोनॉमिक जस्टिस की बात करें तो क्या हम ईज ऑफ डूइंग बिजनेस नहीं कर रहे हैं? क्या हम स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम नहीं चला रहे हैं? क्या हम मेक इन इंडिया प्रोग्राम नहीं चला रहे हैं? क्या हम स्टैंड अप इंडिया प्रोग्राम नहीं चला रहे हैं? क्या हम आंट्रप्रेन्योरियल डेवलपमेंट इंडिया प्रोग्राम चला रहे हैं कि नहीं चला रहे हैं? ये सारे कार्यक्रम dpsp से निकले, कोई बताता नहीं, किताब में लिखते नहीं है। इन चीजों को जिस दिन समझ जाओगे उस दिन तुम्हें कहीं परेशानी नहीं। अब देखो, तुमको dpsp का मतलब तो समझ में आ गया, तुम्हें सोल ऑफ dpsp समझ में आ गया, आ गया ना कि नहीं समझ में आ गया? मेरा ख्याल आज के लिए इतना बहुत है, कल फिर बात करते हैं।